मुबाइल ट्रांस एक बहुती बहतरीन सौफ़एर है दोस्तों और इनका चल रहा है गिववेर जिसमें आप 100 डॉलर्स कैश यानि की 7-8,000 रुपए कैश और 10 लगी विनर्स ये कैश प्राइस जीत सकते है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक पे आप चले जाएंग है ये कैश प्राइस जीतने में तो बिल्कुल भी ये मौका मत चोड़ना नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है उस पे क्लिक करके इसके ववे में पार्टिसिपेट जरूर्व है हमने काफी सरे आइफोन कवर किये दोस्तों अब तक कि 2020 में आपको कौन सा आइफोन लेना चाहिए कौन सा नहीं लेना चाहिए कौन सा लेना चाहिए तो क्यों लेना चाहिए क्यों नहीं लेना चाहिए और यूज लेना चाहिए फिर नहीं लेना चाहिए तब बारी है दोस्तों आइफोन 7 प्रस की आप लोग की बहुत टाइम से डिमान आ रही थी लेकिन बात करने वाले दोस्तों आइफोन 7 Plus की काफी ज़दा डिमांड है आप लोगों की इस फोन से रिलेटेट तो आईए इसके बारे में बात करते हैं और देखते हैं क्या आइफोन 7 Plus जो है आज 2020 के हिसाब से एक वैलिफोमनी डिवाइस है या नहीं क्या आपको नया लेना चाह तो सबसे पहले बात करते हैं दोसों डिजाइन एन बिल्कॉलिडी के बारे में जैसे मैंने आइफोन 7 के बारे बता था यह भी फोन जो है एक काफी इंपॉर्टन फोन है यह सीरीज का 2020 का यूग के पुराना होते हुए भी यह फोन जो है एक मॉडरन फोन मैं बोल सकता हू यहाँ पर 7000 सीरीज का अलुमिनियम है और काफी ब्यूटिफुल लगता है देखने में एक बड़ा फोन है अगर मैं यहाँ पर कंपैरेजन बताओं आपको साइस का यह आइफोन 11 है जो है 6.1 इंचिस के स्क्रीन के साथ और यह है आइफोन 7 प्लस जो है 5.5 इंचिस के स्क लंबे डिस्प्ले होते है 18-9, 19-9 वाले उसके मुकाबले यह जो पैनल होते है इसमें आपको विट्थ जादा देखने को मिलती है तो जादा अच्छे तरीके से बहुत लोग यह वाले डिस्प्लेज का इस्तमाल भी कर सकते तो ऐसे जरूरी नहीं कि यह modern डिस्प्ले है इ यहाँ भी जो 7000 सीरीज का aluminum दोस्तों वो काफी रोबस्ट है आज के जमाने के साब से भी यह जो है इसमें कोई भी आपको bending वगरा प्रॉब्लम नहीं आता तिपिकल आपल फैशन में आपको left side में सारे buttons देखने हो मिलते है right side में on or switch देखने हो मिलता है single sim का यहाँ पे tray है और इसके अंदर कोई e sim वगरा नहीं आता बॉटम में अगर आप देखेंगे तो एक speaker है एक microphone का grill है और यहाँ पे lightning connector है कोई भी 3.5 audio jack जो है आपको iPhone 7 Plus में नहीं देखने मिलेगा iPhone 7 की तरह और उपर भी एक दम यहाँ पे आपको clean look देखने को मिलता है back side में अगर आप दे आता हूं कि iPhone 7 Plus जो है यह एक IP67 certified dust and water resistant device है याने कि एक मीटर पानी में आप 30 मिटर इसको रखेंगे तो इसके अंदर पानी नहीं जाना चाहिए लेकिन advisable नहीं होता यह कोई भी phone को पानी में डुबाई यह सब आक्सिदेंटल कभी ऐसा हो जाता है तो उस टेम पे आपके phone क प्रोटेक करने के लिए होता है iPhone 7 Plus के अंदर आपको dual speaker का setup भी देखने मिलता है दूसरा speaker जो है इसका earpiece में है तो यहाँ पे आपको stereo quality का sound जो है वो देखने मिलेगा इसके speaker से speaker बहुत जादा loud नहीं है जितने iPhone 11 या iPhone XR में आते है लेकिन फिर भी जो है decently loud है और single speaker वाले iPhone से जो है काफी जादा loud है डिस्पले की अगर बात करें दोस्तों तो जैसे पने आपको बताया 5.5 इंजिसका LCD डिस्पले है full HD resolution वाला है जो यह बाकी के आते है नए वाले iPhone XR iPhone 11 उसके अंदर full HD से थोड़ा कम resolution 828 pixel वाला है लेकिन यहाँ पे full HD panel देखने को मिलता है और यह जो डिस्पले है इस पे आप जो है इस तरीके का landscape mode भी रख सकते है जो कि यह वाले iPhone के अंदर possible नहीं है तो अगर आपको tablet जैसे form में इसको इसको इस्तिमाल करना पसंद है तो आप जो है इसको ऐसे भी यूज़ कर सकते इस वाले orientation में यह जो डिस्पले है यह एक pressure sensitive display है या software based test था इसके अंदर भी दोस्तो iPhone 7 जैसा एक taptic engine यहां पे दिया है जो कि haptic feedback जो है बहुत अच्छा देता है यूग कि इसके अंदर जो touch ID sensor है वो जो बटन है वो एक capacitive बटन है याने कि आप जब इसको प्रेस करेंगे तो actual में प्रेस नहीं होता लेकिन इसके अंदर से इ यह वाला touch ID sensor आएगा performance के अगर बात के लिए दोस्तों तो इसके internals के अंदर आपको मिलता है A10 fusion chipset और 3GB का RAM पहली बार जो है किसी भी iPhone के अंदर 3GB का RAM आया वो इसी iPhone के अंदर आया iPhone 7 के अंदर 2GB का RAM आता है 6S Plus के अंदर 2GB का RAM आता लेकिन इसके अंदर 3GB का RAM आया जो कि iPhone 10R के अंदर भी आपको 3GB का RAM मिलता है तो ऐसा नहीं है कि RAM के मौमले में यह कोई पुराना iPhone है 3GB का RAM मोड देने है बहुत अच्छे तरीके से जो है आप इसमें multitasking वगारा कर पाएंगे कोई भी issue आपको देखने इसमें नहीं मिलना चाहिए और A10 fusion chipset जो है दोस्तों वह भी चाहिए तो कोई भी issue आपको नहीं आना चाहिए इसमें connectivity की अगर बात कर लेते दोस्तों तो यहाँ पे आपको मैं एक चीज बता रहता हूं कि Geo WiFi यहाँ पे लिखा हुआ है यानि कि समझ लीजिए कि इसके अंदर WiFi calling है जो आजकर बहुत सारे modern Android phones के अंदर भी लोग software update कर ठीकिन यहाँ पे आपको जो है WiFi calling का support out of the box मिलता है कुछ भी आपको करने की ज़रूत नहीं और यहाँ पे जो है AirDrop वगरा सारी चीज़े आपको देखने मिलेगी कोई भी issue नहीं आएगा आपको और साथी साथ दोस्तों इसके अंदर जो है NFC भी देखने मिलता है इस तरी PC phone के अंदर आया और portrait mode में यहाँ पे आप जो है objects का photo ले सकते है portrait effect के साथ जो कि iPhone XR के अंदर पॉसिबल नहीं है उसमें से portrait effect जो है humans का होता है लेकिन इसके front facing camera से आप portrait effect वाले photos नहीं ले सकते इसके camera के अंदर आपको मिलता है दोस्तों एक telephoto lens और एक regular wide angle lens दोनों ही 12 megapixel क दाती है यानि कि आपको काफी जो है smooth और stable videos और low light में ठीक टाक photos निखालने में help कर देगा portrait mode के बारे में इसके एक और चीज़ बतायता है दोस्तों इसके अंदर portrait mode जो है object सा photo ले सकता है iPhone XR जैसा लेकिन iPhone XR जैसा इसके अंदर portrait lighting effects आपको देखने को नहीं मिलते है इस phone का जो front facing camera है दोस्तों यह 7 megapixel का camera है जो कि आपको decent selfies और अच्छा खासा video recording capability भी दे देता है या पर camera के settings में जाके आपको बताया दोस्तों के कहां तक यह video recording जो है वो support करता है तो 4K 30fps तक आप इसमें video recording कर सकते हो rear facing camera से और 1080p 60fps के भी smooth video recording कर सकते हो इसके slow motion का भी option है जिसमें आ 720p HD at 240fps के videos ले सकते हो rear facing camera से social media का अगर आप इस्तमाद के मुकाबले आपको इसके camera बहतर लगेंगे क्योंकि इसके camera से जो Instagram वगरा का जो in-app camera है वो बहतर फोटो लेता है क्योंकि Android के अंदर सिफ screen shot ही लेते है उसके cameras आज के जमाने में दूस्तों कोई भी जो smartphone होता है उसक PUBG खेल सकते हो अगर आप इस पे frame rate कम कर देते हो maximum जो है यह HDR support करता है Ultra HD जो है इसके अंदर अभी तक supported नहीं है तो यहाँ पे हम लोग smooth और ultra या maximum frame rate पे थोड़ा PUBG खेलके देखते है क्या यह lag होता है या नहीं होता है तो यहाँ पे दोस्तों जो हम लोग PUBG खेलके देख लेत इसका GPU भी जो है काफी powerful है और कोई भी issue जो है आपको PUBG खेलने में कोई भी lag वगरा महसूस नहीं होगा और battery life की भी बात कले था दोस्तों PUBG खेलते ही यह कि PUBG अगर आपको अच्छी नहीं मिल रही तो फिर कोई मतलब नहीं है PUBG खेलने का और यहाँ पे इस चीज के अंदर जो परसंट है तो आपको जो है PUBG खेलने के अंदर इस फोन के अंदर कोई भी issue जो है नहीं आना चाहिए अच्छा खासा decent battery life यह फोन देना चाहिए और अगर अगर अगरा PUBG नहीं कहलते हो अब heavy gamer नहीं हो और regular use करते हो medium आपका usage है तो आपका जो है फोन अराम से सुबा से लेके रात तक का battery backup आपको देगा लेकिन शर्त यह है कि जो फोन आप ले दे हो उसकी battery health अच्छी होनी चाहिए क्योंकि लोग जो फोन कभी-कभी खरी लेते हैं second hand में 75%, 80% battery health वाला और उसके आद उनको battery life नहीं मिलती है तो उनको लगता है कि iPhone की battery life जो है वो खराब है लेकिन ऐसा कुछ नहीं है पुराने वाले जितने भी iPhones है उनसे आपको बैतर battery life यहाँ पे देखने मिलने वाले और iPhone 7 से भी आपको यहाँ पे 1000 mAh का पैसर की battery जादा है तो आपको decent battery life यहाँ भी देखने मिल जाती है बाकी यहाँ पे दोस्तो banking applications और बाकी सारी जितने भी चीज़े day to day life में आपको use करनी होगी UPI वगरा वो सारी चीज़े यहाँ पे अच्छे तरीके से चल जाएगी इसके अंदर एक चीज़े दोस्तो battery बड़ी है और यहाँ पे आपको बहुत सादा fast charging नहीं मिलती 10 watt का 12 watt क fast charger जो है जो कि iPad बगरा के साथ आता है उससे जो है आप decent speed में इसमें जो है charging कर सकते हो लेकिन 5 watt का जो charger इसके साथ आता है उसके साथ जो है आपको थोड़ी slow charging मिली तो उसके लिए आपको prepared रहना पड़ेगा तो इसी के साथ दोस्तों हमारा video conclude करते है और जो है decision पे आ जाते उसका reason है दोस्तो पुराने जो iPhone में बदाया उसमें आप नया ले सकते हो second hand ले सकते हो लेकिन iPhone 7 Plus की जो market value है आज भी काफी जादा strong है काफी जादा price में यह बिकता है अगर आप नया लेने जाते हो दो और second hand market में भी इसकी price जो है और इसका demand जो है काफी जादा है तो second hand अ लेकिन अगर आप नया लेते हो तो यह आता है 35,000 रुपे का फिर उसके अंदर 5,000-6,000 रुपे और डलके आप जो है नया iPhone XR या फिर उतनी पैसे में आप second hand iPhone XR ले सकते हो जो कि इससे much better smartphone है तो अगर आपके बास दो options है दोस्तो iPhone 7 Plus या iPhone XR तो iPhone XR के लिए जाए लेकिन अगर आपको second hand में अच्छी deal मिलती है 20,000-25,000 रुबे में 128GB वाला iPhone 7 Plus काफी अच्छी condition में अच्छी battery health की जथ तो जरूर आप इसके लिए जा सकते हो आज भी आपनो क्या सोचते दोस्तो iPhone 7 Plus के बारे में और क्या मैंने यहाँ पे कोई point मिस कर दिया अगर कर दिया है तो नीची comment section में लिखके बताईए थैंक यू सो मच फो लिए इस वीडियो गुद बाई